क्लास दें ते स्टाइड मैं सामट विबर 2023 के कोश्चन नुमर 30 के सॉलिशन में पहुच चुके हैं अगर आपने इसे प्रिपेस वीडियो अभी तक नहीं देखा शाथी साथ आने वाले वीडियो के सॉलिशन देखना चाहते हो तो कोश्चन नुमर 30 के और में भी एक कोश्चन है जिसको अगें हमें एक सेपरेट वीडियो में डिसकर्स करेंगे जो कि अगें उसी प्लैलिस पर अप्लोड कर दिया रहेगा कोश्चन नुमर 30 क्या है प्रूब डैट अब पैरलेलोग्राम सर्कम्स्क्राइबिंग अ सर्कल जो एक सर्कल के उपर हम लोग समझ सकते हैं कि पैरलेलोग्राम जो बना है वो एक रॉम्बस का फॉर्मेशन करता है यह हमें प्रूब करना है या आप ऐसे बो सकते हो कि पैर ठीक है जब बेच दिया है तो ऐसा सब्सक्राइब कि यह हमारा क्या है पैरलेलोग्राम है कि यह जो हमारा है इसका नाम दे देते हैं एक पैरलेलोग्राम है एसा हमें देना है और प्रूब करना है कि यह ABCD जो होगा वो एक रॉम्बस होगा आओ इसको प्रूब करते हैं हमें अगर बात करें गिवन के तो गिवन क्या दिया हुआ है हमें दिया हुआ है कि ABCD क्या है पैरलेलोग्राम है तो पैरलेलोग्राम में आप बोल सकते हो कि AB जो होगा वो पैरल से साथ हैं आपकिया क्या सकते हो ऑगज होगा लोग एक लिए। यह पहले लोग्राम के थुरू हम लोग समझ सकते हैं हमें प्रूब क्या करना एक rhombus है तो हम लोग यहां पर सिंप्री लिख दें कि two proof rhombus के लिए हम लोग क्या प्रूब करना होगा कि सारा साइड इक्वल है that is हम लोग को बूरना पड़ेगा कि AB जो है वो equal है किसके BC के और BC जो है वो equal है CD के और ये equal है that is AD के यही हमें proof करना है कि सारा साइड जो होगा इसका equal होगा ठीक है तो चलिए इसका proofment हम लोग start करते हैं तो यहां पर हमने proof करना सुरू कर दिया है अब अगर आपको circle का एक property बता हो तो आपने देख रखा है कि अगर external point से दो tangent drop किया जाता है एक ही circle पे तो वो दोनों equal होता है later support यह point A ले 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 हम लोग external point है तो इस basis पे हम लोग बोल सकते हैं कि यह वाला जो area है और यह वाला जो area है दोनों क्या होगा? अब इसका नाम करन शुरू करते हैं इसको हम लोगते है P इसको suppose कर लेते है Q यह suppose कर लेते है R और यह suppose कर लेते है S जहां जहां पे इसने touch किया है तो इस basis पे बोल सकते हैं कि A P जो होगा वो equal होगा किसके? A S के तो प्रूफ्मेंट में हम लोग simply लिख देंगे यहां पे कि length of tangent length of tangents from an external point from an external point from an external point are equal यानि कि external point से tangent draw किया जाए तो वो length में क्या होगा? that is equal होगा तो इस basis पे आप बोल सकते हो कि A P जो होगा वो equal होगा किसके? A S के ठीक है जर? उस basis पे आप ये भी बोल सकते हो कि जो B P होगा वो equal होगा B Q के ठीक है जर? ये भी बोल दिया हमने इसको equation first बना लो इसको equation आप second बना लो गए ठीक है? समझ ज़के अब उसी टैप से आप बोच सकते हों कि CR जो होगा वो CQ के equal होगा तो हमने लिख लिया CR is equal to CQ यह इसको हमने equation third बना लिया आप तो बोलो कि sir CQ यह equal है CR के तो हम क्या आप लोग इसको CQ equals to CR लिख सकते हैं तो उसको आप नहीं लिख सकते हो क्यों नहीं लिख सकते हो मैं उताता हूँ अभी आपको इसी बेसिस पे अगर इसको external point मारे तो हम लोग हो सकते हैं कि DR किसके equal होगा that is DSK equal होगा इसको हमने equation 4 होना दिया अब देखो समझो इना पर क्या दरना है हमें simply करना है 4 को add यानि कि क्या करना है first को add कर रहे किससे second से और second को add कर रहे third से और third वाला भी add कर रहे किससे that is fourth से यानि कि चारों को आपस में add कर रहे तो आपको बता है left वाला left के साथ add होगा right वाला right के साथ add होगा तो हम लोग लिख सकते हैं AP plus BP plus CR plus DR is equals to किसके AS plus BQ plus CQ Q plus DS plus DS ये क्या होगे आप तो स्ने को लेफ्ट वाला left के साथ add होगा right वाला right के साथ add होगा अब अगर आप देखो तो AP plus BP AP plus BP किसके equal होगा that is AB के अब अगर आप BP के place पे BQ equals to BP कर देते तो थोड़ा confusion हो जाता न जिंदिकी में confusion क्यों लेना इसलिए हमने इसको AB रखा ताकि इसको AP plus BP हम लोग कर सके बाद में इसलिए हमने AP equals to AC किया है BP equals to BQ किया है अगर आप नीचे भी रखो तो CR और DR को हमने एक तरफ रखा है उसका reason क्या है CR और DR add होगा अगर CR और यहां पर DS ला देते तो add ही नहीं होता CR plus DS कुछ होता है नहीं होता है अच्छा सर इसका insert क्या है आप लोग सोच रहोगे सर आप बहुत तेज बन रहे हो सर यह तेज बन बन के आप ऐसा कर रहोगा तो ऐसा बनना पड़ता है AS plus BQ यह तो कुछ है यह नहीं है सर कोई बात नहीं है सर AS और DS AS और DS को देखो AS और DS सब तो सम्ही में ना इसको लिख सकते है ना AD सर अब लिख सकते है और BQ plus CQ BQ plus CQ इसको हम लोग क्या लिख सकते है That is BC ठीक है तो आपने ऐसे लिख दिया I hope कि यह concept आपके अच्छे दरीके से clear होगा और आप देखो कि हिंसी आइटे में यहीं तक एक solve करने के लिए दिया हुआ है लेकिन यहां पर हमारे पास आया AB plus CD is equals to AD plus BC ऐसा तो हमें कहीं प्रूब ही नहीं करना हमें तो प्रूब करना एक ABCD एक wrong verse है ठीक है कोई बात ने हमें पता है कि AB जो है CD के equal है तो हम लोग AB के place पर CD लिख सकते है CD के place पर AB लिख सकते है आज़ो इसको CD बना लिखते है तो CD plus CD is equals to क्या होगा AD को AD रहन देते है प्लस BC को भी AD लिख सकते है यह तो हमें given था ना तो इसको हमने लिख लिख लिया क्या AD तो इस basis का आप लिख सकते हो that is 2CD is equals to 2AD 2 से भी मर गया तो आप बोल सकते हो कि CD जो होगा simply equal होगा AD के यहाँ पेरम लोग hence वाले पार्ट को लिखते है ठीक है था कि मिटानों ना पड़े और A की ही बारे में आप सारा कॉंसेप्ट देख सको हलाकि यह तर तुम्हें ठीलिया कोल बार में लिख देते है जर अब देखो क्या दिया है AB equal है CD के AB equal है CD के और CD equal है AD के तो आप यह भी बोल सकते हो कि AB जो है आपको पता है यह भी AD equal है PC यानि कि सब मिलके पागल बना रहे है हमको चारो हपस में equal है गया लघक है ना बुछीआ में सारा मिलके पागल बना रहे हमको तो बस नहीं है कि चारो हपस में equal है और यहां से हमारा प्रूब्मेंट हो जाता है कि यहां पर आप लिख दो के कि यह हमारा क्योंगे अप्रूब्ट हो गया इस बेसिस पर हम लोग बोल सकते हैं कि बी सीपल होगा के अब हमें प्रूब क्या करना था कि अगर एक एक्स टरनल पॉउंट से खीचा जाए इस बेसिस पर बहुत ही चालाखी से हमने ये चारों के 4 अपर बाद में सब को एड गया तो हमारे पास आया AB plus CD equals to AD plus BC अफिर यहां वाला जो हमने कितन था बस उसका property का use करके हमने लिखा कि CD is equals to AD आया और CD equal है AB के तो हमनों लिख सकते हैं कि AB पहले तो equal था CD के CD equal हुआ AD के और AD बीजे की equal है इसका मतलब आपस में चारो equal है और कुछ नहीं बल्कि ये हमें मुर्ख बना रहे थे तो हाई हो कि ये concept आपको अच्छे तरह के से clear होगा मिलते हैं अगली वीडियो में इसके और के question के solution के साथ country playlist का link description में है अगर आप आगे आने वाले videos देखना चाहते हो तो एकदम से playlist में जा और देखते रहो